हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के chapter reproduction in animals का एक और नया टॉपिक डिस्कस करेंगे and that is viviparous animals and oviparous animals. तो चलो जल्दी से आज के इस सेशन को हम स्टार्ट कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि magnet brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि magnet brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे viviparous and oviparous animals की। अब अगर आपको याद हो तो प्रीवियस सेशंस में हमने बात करी है फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस की, जहाँ पे हमने ये सीखा था कि मेल और फीमेल गैमेट्स का जो फ्यूजन होता है उसी को हम बोलते हैं क्या, फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस। हमने इस प्रोसेस के दो टाइप्स भी पढ़े हैं, external fertilization and internal fertilization. Internal fertilization में क्या होता है कि मेल और फीमेल गैमेट का जो फ्यूजन है, यानी कि जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस है, ये कहाँ होती है, ये फीमेल पेरेंट बॉडी में ही होती है। कैसे? तो जो मेल पेरेंट है उसकी बॉडी से गैमेट्स बाहर निकलते हैं, यानी कि मेल गैमेट्स बाहर निकलते हैं और कहाँ एंटर करते हैं, फीमेल पेरेंट बॉडी में एंटर करते हैं। तो फीमेल पेरेंट बॉडी में उसके गैमेट्स तो होंगे, यानी कि फीमेल गैमेट्स तो होंगे ही, तो फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर ही मेल और फीमेल गैमेट्स का आ, हम बोलते हैं कि जो फ्यूजन है वो हो जाता है, यानी कि फर्टिलाइजेशन फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर होता है। इसको हम बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। लेकिन जब हम बात करते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन की, तो यहाँ पे जो फर्टिलाइजेशन है ना, ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में होता है, किसी मेल या फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर नहीं होता है। मेल पेरेंट बॉडी से मेल गैमेट्स बाहर आ जाएंगे एनवायरनमेंट में, और फीमेल पेरेंट बॉडी से भी जो फीमेल गैमेट्स है वो भी बाहर आ जाएंगे एनवायरनमेंट में, और बाहर ही फर्टिलाइजेशन होगा, फ्यूजन होगा मेल और फीमेल गैमेट्स का। इसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी, ओवीपेरस और विविपेरस एनिमल्स की, तो यहाँ पे हम अब ये देखेंगे कि ये जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है, यानी कि एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है वो एग्जैक्टली कहाँ हो रहा है, क्या वो फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर हो रहा है या बाहर हो रहा है, उसके बेसिस पर ही हम डिसाइड करेंगे कि ओवीपेरस एनिमल्स क्या होते हैं या विविपेरस एनिमल्स क्या होते हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा जा रहा है कि some animals give birth to young ones. Those animals which give birth to young ones or baby animals are called viviparous animals. ठीक है, viviparous animals क्या होते हैं, वो animals जो कि सीधे क्या करते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, यानी कि अंडा देने वाला जो कंडीशन है वो इनके साथ नहीं आती है। ठीक है, वीवी का मतलब क्या होता है, अलाइव, और पेरस का मतलब क्या होता है, bearing. In viviparous animals, the young ones develop in the uterus inside the body of the mother, or you can say female parent. तो जैसे कि हमने अपने प्रीवियस सेशन में अपने चैप्टर का जो एक मेन टॉपिक था sexual reproduction in human beings, वहाँ पे हमने देखा था कि किस तरीके से ह्यूमन बींग्स में नाइन मंथ की प्रेगनेंसी होती है और उस प्रेगनेंसी पीरियड में जो फीटस है और you can say जो एम्ब्रियो है वो कहाँ डेवलप होता है, यूट्रस के अंदर, यानी कि फीमेल पेरेंट बॉडी के यूट्रस में ही डेवलप होता है, है ना। और जब डेवलपमेंट हो जाता है पूरा कंप्लीट, और तो वो जो फीटस है वो मदर बॉडी के बाहर निकल आता है, यानी कि बेबी की डिलीवरी हो जाती है। तो विविपेरस एनिमल्स में हम बोलते हैं कि जो यंग वन है वो मदर की बॉडी में, यूट्रस में हम बोलते हैं कि वहाँ पे वो क्या करता है, डेवलप करता है और ग्रो करता है। When the young one is fully developed, then the mother gives birth, due to which the alive young one या baby animal comes out from the body of the mother. और जब उस young one की जो growth है, जो fetus की जो growth है वो complete हो जाती है, फिर इसके बाद में वो बच्चा जो है बाहर आ जाता है और वो बच्चा भी कैसा होता है, जिंदा होता है, comes out from the body of the mother. चलो फिर इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट क्या है, the viviparous animals do not lay eggs outside their body like the birds and the reptiles. जैसे कि बर्ड्स होती हैं, हमारी चिड़िया होती हैं, या जो हमारे रेप्टाइल्स होते हैं, सांप वगैरह, है ना, क्रोकोडाइल्स वगैरह, तो उनके समान आ, ये सब क्या करते हैं, बर्ड्स और रेप्टाइल्स, ये तो अंडे देते हैं, है ना। लेकिन जब हम बात करते हैं किसकी, विविपेरस एनिमल्स की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अंडा देने वाली जो सिचुएशन है, जो कंडीशन है, वो इनके साथ नहीं होती है। ये सीधे के सीधे क्या करते हैं, जिंदा बच्चे पैदा करते हैं। In the viviparous animals the birth the the mother female parent gives birth to a fully developed baby animal, जिसको कि हम यंग वन बोलते हैं। विविपेरस एनिमल्स में क्या होता है कि जब बच्चा डिलीवर होता है ना, तो वो फुली डेवलप्ड होता है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब ये एक जो ह्यूमन बेबी डेवलप हो रहा है, माना कि वो साइज़ में बहुत छोटा सा होता है, लेकिन उसके जो बॉडी पार्ट्स हैं, जो ऑर्गन्स हैं, वो कम्प्लीटली डेवलप्ड होते हैं। उसमें हार्ट भी होगा, उसमें लंग्स भी होगा, किडनीज भी होंगे, है ना, फेस होता है, फेशियल फीचर्स होते हैं, आंखें दिखाई देती हैं, नाक दिखाई देती है, कान दिखाई देते हैं, हाथ पाँव सब दिखाई देते हैं, है ना। तो वो कम्प्लीटली डेवलप्ड होता है। हाँ छोटा है, लेकिन आगे जा कर के समय के साथ में उसकी ग्रोथ हो जाएगी। For example, in human beings, the mother gives birth to a baby, so humans are viviparous animals. तो human beings में भी हम बोलते हैं कि सीधे इस तरीके से बच्चा जो है यूट्रस से बाहर निकलता है after the period of nine months. तो human beings भी क्या होते हैं, viviparous animals ही होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, some other examples of viviparous animals are. अब अकेले ऐसा थोड़ी है कि ह्यूमन बींग्स ही viviparous animals होते हैं, कुछ और भी होते हैं, जैसे कि हमारी cows, dogs, cats, lions, tiger, horse, rabbit, rat, elephant, camel, ये सब क्या है, विविपेरस एनिमल्स के ही एग्जाम्पल है। यानी कि ये सीधे के सीधे एनिमल्स क्या करते हैं, एक बच्चा ही पैदा करते हैं, अंडा देने वाली सिचुएशन इनके साथ नहीं होती है। ठीक है, फुली डेवलप्ड बेबी को ये बेसिकली बर्थ देते हैं। In fact all the mammals are viviparous animals. सभी मैमल्स क्या होते हैं, विविपेरस एनिमल्स होते हैं। Some animals lay eggs which later on develop into young ones. अब इसके बाद में कुछ एनिमल्स ऐसे भी होते हैं जो कि अंडे देते हैं और यही अंडे हम बोलते हैं कि आगे जा कर के एक एनिमल में डेवलप हो जाते हैं। Those animals which lay eggs from which young ones या baby animals are hatched later on are called oviparous animals. ठीक है, अब उन जानवरों की बात हो रही है, उन पक्षियों की बात हो रही है जो कि अंडे देते हैं, और इनके ये अंडे हम बोलते हैं कि इनके अंडों में से हम बोलते हैं कि आगे जा कर के यंग वंस या हम बोलते हैं कि बेबी एनिमल्स डेवलप हो जाते हैं। तो ऐसे एनिमल्स को हम क्या बोलते हैं, ओवीपेरस एनिमल्स कहते हैं। In oviparous animals the mother या female parent lays eggs outside its body. ठीक है, जो अंडे होते हैं वो फीमेल पेरेंट क्या करती है, अपने बॉडी के बाहर ले आती है। The young one of the animal develops inside the egg. और जो यंग वन होगा ना वो कहाँ डेवलप होगा, वो एग के अंदर ही डेवलप होगा। विविपेरस में क्या हो रहा था कि फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर जो बेबी है वो डेवलप हो रहा था, लेकिन ओविपेरस में क्या होता है कि फीमेल पेरेंट ने क्या करा है, अपनी बॉडी से एग बाहर दे दिए हैं, अब उन्हीं अंडों में, उन्हीं एग्स में क्या होगा, बेबी या यंग वन डेवलप होगा। When the development of the young one uh, inside the egg is complete, the eggshell breaks open and an alive young one या baby animal comes out of it. और जब हम बोलते हैं कि अंडा अंडे के अंदर जो बेसिकली uh, बेबी है, जब वो फुली डेवलप हो जाएगा, इसके बाद में वो अंडा तोड़ करके, उसका शेल तोड़ करके बाहर आ जाएगा, है ना। तो एक जिंदा अलाइव यंग वन जो है निकल के आता है कहाँ से, uh, अंडे से। This is called hatching. और ये जो अंडे को तोड़ने वाली जो प्रोसेस है ना कि बच्चा अंदर का पूरा डेवलप हो चुका है, जब अंडा दिया जाता है ना, जब एग ले किया जाता है ओविपेरस एनिमल्स द्वारा, उस समय हम बोलते हैं कि आ, उस अंडे के अंदर बच्चा नहीं होता है। धीरे धीरे एग के अंदर का जो भी कंटेंट है, जो भी योक वगैरह है, उससे हम बोलते हैं कि धीरे धीरे बेबी डेवलप होता है। और जब डेवलपमेंट पूरा हो जाएगा तब एग शेल तोड़ करके वो बच्चा बाहर निकले निकल के आएगा, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या, hatching. For example the hen lays eggs, मुर्गी जो है अंडे देती है। The young one of the hen और चिक, मुर्गी के बच्चे को हम क्या बोलते हैं, चिक बोलते हैं, डेवलप्स इनसाइड the egg. ठीक है, मुर्गी का जो बच्चा होता है वो एग के अंदर ही डेवलप होता है। When the development of the chick inside the uh, hen's egg is complete, the egg shell breaks open and an alive chick comes out of it. तो जैसे कि यहाँ पे आपको इमेज में भी दिखाई दे रहा होगा कि अंडे के अंदर जो है ये पूरा का पूरा मुर्गी का जो बच्चा है, जिसको हम चिक बोलते हैं, वो डेवलप होता है। जब इसका डेवलपमेंट पूरा हो जाता है, जब ये बाहर आने लायक हो जाता है, है ना, तो फिर हम बोलते हैं कि ये एग शेल को तोड़ के बाहर निकल आता है। ठीक है, इनिशियल स्टेजेस में तो हम ये बोलेंगे कि अभी जो मुर्गी का बच्चा निकला है ये अभी भी हम बोलते हैं कि ये छोटा ही है और अपने न्यूट्रिशन वगैरह के लिए अपनी मदर के ऊपर ही डिपेंड करता है ना। आपने देखा होगा चिड़ियों के जो छोटे छोटे से चूज़े होते हैं चिड़िया आती है, ममा बर्ड, और वो क्या करती है, अपने चोंच में दाना लेकर के आती है और बच्चों के मुंह में आकर के डालती है, है ना। तो इनिशियल स्टेजेस में, हैचिंग होने के बाद भी इनिशियल स्टेजेस में हम बोलते हैं कि जो यंग वंस होते हैं वो अपने न्यूट्रिशन की प्रोसेस के लिए अपनी मदर पे ही डिपेंडेंट होते हैं। फिर धीरे धीरे हम बोलते हैं कि समय के साथ में इनकी फर्दर डेवलपमेंट होती है, इनके पंख वगैरह जो है ना प्रॉपरली आ जाते हैं, इनको दिखाई देने लगता है प्रॉपरली। फिर इसके बाद में ये अपने घोंसले से उड़ जाते हैं और फिर इसके बाद में ये अपनी मदर पे किसी भी चीज़ के लिए डिपेंडेंट नहीं होते हैं। चलो नेक्स्ट क्या है, since a hen lays eggs from which its young ones या chicks are hatched, therefore the hen is an oviparous animal. तो क्योंकि मुर्गी जो है अंडे देती है और इन अंडों से ही एक आ, हम बोलते हैं कि नए बच्चे निकल के आते हैं, प्रोड्यूस होते हैं, इसीलिए मुर्गी भी क्या है, एक ओविपेरस एनिमल है। सम अदर एग्जाम्पल्स क्या हो सकते हैं ओविपेरस एनिमल्स के, स्पैरो चिड़िया है ना, गौरैया जिसको हम बोलते हैं, क्रो कौवा, butterfly, house fly, frogs, fishes, lizard, snake, ostrich and crocodile. तो हमारे जितने भी बर्ड्स हैं, है ना, सब बर्ड्स ही तो हैं, स्पैरो, क्रो, ऑस्ट्रिच, ये सब क्या है, बर्ड्स हैं। आ, हम बोलते हैं कि रेप्टाइल्स में कौन आते हैं, क्रोकोडाइल्स आते हैं, स्नेक वगैरह आते हैं। इसके अलावा कुछ छोटे मोटे जो इंसेक्ट्स होते हैं हमारे, बटरफ्लाई, हाउस फ्लाई वगैरह, है ना, फिशेस भी हम बोलते हैं कि अंडे ही देती हैं, फ्रॉग्स भी हम बोलते हैं कि अंडे ही देते हैं, लिजर्ड वगैरह, लिजर्ड भी हम बोलते हैं कि रेप्टाइल्स में ही आती हैं। तो ये सब क्या होते हैं, ओविपेरस एनिमल्स होते हैं। तो ओविपेरस एनिमल्स का ना कोई साइज़ नहीं होता है कि आप बोलोगे कि सिर्फ जो छोटे एनिमल्स होते हैं जैसे कि बटरफ्लाई हो गई या चिड़िया हो गई, सिर्फ यही अंडे देंगी, ऐसा नहीं है। बड़े बड़े एनिमल्स जैसे कि स्नेक्स हो गया, ऑस्ट्रिच हो गई सबसे बड़ी बर्ड, इसके अलावा क्रोकोडाइल, ये सब भी हम बोलते हैं कि अंडे देते हैं। तो ओविपेरस एनिमल्स या अंडे देने का आप ये नहीं बोल सकते कि कोई साइज़ होगा कि छोटे वाले एनिमल्स ही अंडे देंगे या बड़े वाले एनिमल्स दे सकते हैं, कोई भी दे सकता है। In fact all the insects, birds and reptiles are oviparous animals. सभी बर्ड्स, सभी इंसेक्ट्स और सभी रेप्टाइल्स, जिसमें कि हम बोलते हैं कि क्रोकोडाइल आते हैं, है ना, स्नेक्स आते हैं, लिजर्ड आती हैं, ये सब के सब कैसे होते हैं, ओविपेरस होते हैं, सभी के सभी अंडे देते हैं और इन्हीं अंडों से हम बोलते हैं कि इनके यंग वंस निकलते हैं। तो ये मुर्गी के अंडे हैं आपके सामने, ठीक है। और फिर इसके बाद में यहाँ से एक छोटा सा मुर्गी का आ, बच्चा जो है निकल के आया है। चलो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, it is easy to collect the eggs of oviparous animals because they lay the eggs outside their bodies. Oviparous animals के जो अंडे होते हैं उनको बाहर, मतलब उनको कलेक्ट करना आसान होता है। क्यों? क्योंकि वो तो अपने बॉडी से अंडे बाहर ही दे रहे हैं ना, प्लस उनके जो अंडे होते हैं ना वो मतलब इतने तो छोटे नहीं होते हैं कि उनको देखने के लिए हमें आ, किसी माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़े, है ना, इतने बड़े होते हैं कि हम उनको आसानी से देख पाते हैं। So if it we can collect the eggs of an animal easily then it will be an oviparous animals, है ना। तो जो ओविपेरस एनिमल्स होते हैं वो अपने बॉडी के बाहर निकाल देते हैं अंडों को और उनको हम आसानी से कलेक्ट भी कर सकते हैं। We can however not collect the eggs from viviparous animals like human beings, cow, cat, dog etcetera because they do not lay eggs outside their body. और हम बोलते हैं कि जो हमारे विविपेरस एनिमल्स होते हैं, जैसे कि ह्यूमन बींग्स हो गए, कैट, डॉग वगैरह, इनके एग्स को हम कलेक्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इनके जो एग्स हैं वो तो बाहर आते ही नहीं ना बॉडी के, तो फर्टिलाइजेशन जो भी होता है वो बॉडी के अंदर होगा होगा। फर्टिलाइजेशन के बाद में जो जाइगोट बना है वो भी कहाँ होगा? फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर ही होगा। इस जाइगोट से जो एम्ब्रियो बना है वो भी फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर ही होगा। प्लस इस एम्ब्रियो का जो पूरा डेवलपमेंट है, एम्ब्रियोनिक जो डेवलपमेंट है वो भी कहाँ हो रही है? फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर ही हो रही है। तो जब सारी चीज़ें अंदर हो रही हैं, बाहर कुछ आ ही नहीं रहा है, बाहर सीधे क्या आता है? बच्चा जन्म लेता है, उसके पहले तो सब चीज़ें अंदर ही होती हैं। तो विविपेरस एनिमल्स के हम बोलते हैं कि अंडों को हम कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। Their eggs are extremely small, plus हम बोलते हैं कि उनका जो जो एग्स हैं वो काफ़ी छोटे होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं, which remain inside their body, जो कि उनकी बॉडी के अंदर ही रहते हैं। चलो नेक्स्ट क्या है, अब हम बात करते हैं एक मुर्गी के केस की कि the hen is a bird. मुर्गी क्या है? चिड़िया ही तो होती है। Internal fertilization takes place in hen also. और फर्टिलाइजेशन हम बोलते हैं कि कैसा होता है मुर्गी में? इंटरनली होता है, यानी कि मेल गैमेट कहाँ जाते हैं? फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर जाते हैं, और बॉडी के अंदर ही, फीमेल पेरेंट बॉडी के अंदर ही गैमेट्स का फ्यूजन होता है, जिसको हम इंटरनल फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। But a hen does not give birth to chicks. लेकिन इंटरनल फर्टिलाइजेशन होने के बाद भी इस चीज़ की गारंटी नहीं होती है कि फर्टिलाइजेशन इंटरनल हुआ है तो वो क्या होगा, वहाँ पे सीधे बच्चा ही बॉडी के बाहर निकलेगा, ऐसा नहीं है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल हुआ था, लेकिन जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है ना वो कहाँ होगी? फीमेल पेरेंट बॉडी के बाहर होगी। But a hen does not give birth to chicks like human beings give birth to babies. जैसे इंसान अपने बच्चों को जन्म देते हैं, वैसे मुर्गी अपने बच्चों को जन्म नहीं देती है। After fertilization takes place inside the body of the hen, the fertilized egg या जो जाइगोट होगा वो डिवाइड करेगा repeatedly to form embryo which travels down the oviduct. फिर इसके बाद में जो जाइगोट है उसमें वही रिपीटेड डिविजन्स होंगे, मल्टीप्लिकेशन होगा, नंबर ऑफ सेल्स बनेंगे, बढ़ जाएंगे, एम्ब्रियो बन जाएगा, और ये जो एम्ब्रियो है ये हम बोलते हैं कि ओविडक्ट से नीचे उतर आएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? As it travels down the oviduct many protective layers are formed around the embryo. जिस समय ये ओविडक्ट से एम्ब्रियो नीचे उतर रहा होगा उस दौरान एम्ब्रियो के आसपास काफ़ी सारी प्रोटेक्टिव लेयर्स बन जाएंगी। The hard shell that we see in a hen's egg is the outermost protective layer, the other protective layers being inside the egg shell. तो बेसिकली जो हमें मुर्गी के अंडे का जो छिलका दिखता है ना, वो क्या है? ये आउटरमोस्ट प्रोटेक्टिव शेल है, और अंदर की और भी जो कवरिंग्स होती हैं वो कहाँ होती हैं? इस शेल के अंदर होती हैं। After the hard shell after the hard egg shell is formed around the developing embryo, the hen finally lays the egg. यानी कि फर्टिलाइजेशन हो गया इंटरनल, जाइगोट बन गया, उसके बाद में एम्ब्रियो बन गया। जब ये एम्ब्रियो ओविडक्ट से नीचे उतर रहा था उस दौरान उसके आसपास काफ़ी सारी प्रोटेक्टिव कवरिंग बन गई थी। सबसे बाहर वाली जो आउटर मोस्ट जो प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है वो क्या है? एगशेल है, और उसके अंदर बाकी की सारी कवरिंग होती है, है ना। तो जब हम बोलते हैं कि अंडे के, या आप बोल सकते हो कि डेवलपिंग एम्ब्रियो के आसपास अच्छा खासा जब प्रोटेक्टिव शेल बन जाता है, उस समय क्या होता है कि जो मुर्गी है वो अंडा अपने बॉडी से बाहर निकाल देती है, अंडे दे देती है वो। After the hard egg shell is formed around the developing embryo, the hen finally lays the egg. That is, the hen's egg comes out of its body. और कुछ इस तरीके से मुर्गी का जो अंडा है वो उसकी बॉडी के बाहर आता है। The hen then the hen then sits on the eggs to provide sufficient warmth to the eggs for the development of the embryo inside the chicks. फिर इसके बाद में हम बोलते हैं कि जो मुर्गी है, आपने देखा होगा कुछ कुछ कार्टून मूवीज़ में भी आपने देखा होगा, है ना, सच में अगर आपने कभी कोई पोल्ट्री फार्म विजिट किया हो तो आपने ज़रूर देखा होगा कि जो मुर्गी है वो अपने अंडों के ऊपर कुछ इस तरीके से बैठी रहती है। क्यों बैठी रहती है? ताकि एक सफिशेंट गर्माहट, एक वार्मथ जो है अंडे को मिले, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है एग के अंदर का जो भी कंटेंट है, जो भी योक कंटेंट है, उसी से क्या हो रहा है, एक चिक जो है डेवलप हो रहा है। तो जब ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हो रही होती है ना, बेसिकली वो जो एग है वो क्या है, मुर्गी का जो अंडा है ये क्या है, एक फर्टिलाइज्ड एग ही तो है, है ना। योक अंदर का जो भी कंटेंट है, मतलब बेसिकली एम्ब्रियो बन चुका है, इस हम बोलते हैं कि एग के अंदर क्या है, एम्ब्रियो आ चुका है। अब यही एम्ब्रियो हम बोलते हैं कि इसकी ग्रोथ होगी, इसकी डेवलपमेंट होगी। तो देखो ये जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है ये कहाँ हो रही है, ये मदर की बॉडी के बाहर हो रही है। फीमेल पेरेंट बॉडी ने तो फर्टिलाइजेशन हुआ उसकी बॉडी के अंदर, लेकिन इसके बाद में जब एम्ब्रियो के ऊपर जो है डेवलपिंग एम्ब्रियो के ऊपर शेल बन चुका है, इसके बाद में उसने तो अपनी बॉडी से बाहर निकाल दिया। फिर इसके बाद में ये जो एम्ब्रियो का जो डेवलपमेंट है ये कहाँ पूरा होगा, फीमेल पेरेंट बॉडी के बाहर होगा, और अंदर एग के अंदर का जो भी कंटेंट है योक वगैरह, वो हम बोलते हैं कि उस डेवलपिंग एम्ब्रियो के न्यूट्रिशन में हेल्पफुल होता है। जैसे कि हमने प्रीवियस सेशन में डिस्कस किया है कि फीमेल, जैसे अगर हम बात करेंगे ह्यूमन बींग्स की, है ना, तो जो भी डेवलपिंग एम्ब्रियो है उसको न्यूट्रिशन की भी ज़रूरत है, उसको गैशियस एक्सचेंज भी करना है, उसको हम बोलते हैं कि कुछ वेस्ट भी जनरेट हुआ है जो कि उसको बाहर निकालना है। तो ये सब चीज़ें कैसे होती हैं? तो सीधी सी बात है, अगर न्यूट्रिशन भी डिराइव करना है ना तो वो मदर की बॉडी से ही न्यूट्रिशन डिराइव करेगा, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है अभी तो वो डेवलपिंग एम्ब्रियो है ना, वो अपना खाना खुद तो बना नहीं सकता है। तो इसीलिए क्या करेगा वो, जो मदर की बॉडी है उसका जो ब्लड है है ना, उसी से अपने सारे न्यूट्रिएंट्स वो डिराइव करेगा और जो भी वेस्ट जनरेट हुआ है वो उसी ब्लड में जो है रिलीज़ कर देगा। प्लस जो भी गैसेस चाहिए हैं उसको अपने सर्वाइवल के लिए, फॉर एग्जांपल ऑक्सीजन चाहिए तो ये ओ टू कहाँ से आएगी, तो मदर के ब्लड से ही आएगी। लेकिन यहाँ पे एज सच केस आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि यहाँ पे तो मदर ने अपनी बॉडी से हटा ही दिया है डेवलपिंग एम्ब्रियो को। तो अब जो भी करना है एम्ब्रियो को अपने दम पर करना है। कैसे करना है? तो एग के अंदर का जो भी योक कंटेंट होता है वो योक कंटेंट ही हम बोलते हैं कि डेवलपिंग एम्ब्रियो के न्यूट्रिशन का काम करता है, कि डेवलपिंग एम्ब्रियो को जो भी अपने ग्रोथ के दौरान पे न्यूट्रिशन चाहिए है वो कहाँ से मिलेगा, योक से ही मिलेगा। ठीक है, चलो, the embryo takes about three weeks या इक्कीस दिन to develop into a complete chick. और एक जो एम्ब्रियो होता है वो उसको तीन हफ्ते लग जाते हैं या इक्कीस दिन लग जाते हैं एक कंप्लीट चिक में डेवलप होने में। The development of the chick from the egg takes place inside the hen's egg during this period. और ये जो पूरा एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट हो रहा है ये कहाँ हो रहा है? मुर्गी के अंडे के अंदर ही हो रहा है। कुछ इस तरीके से देखो, मुर्गी ने अपने अंडे दे दिए, अंडों में देखो आपको एक येलो पार्ट दिखेगा जिसको हम योक कहते हैं, वाइट पार्ट आपको दिखेगा जिसको हम एल्ब्यूमिन कहते हैं। फिर इसके बाद में इसमें क्या है, एम्ब्रियो भी है, और यही एम्ब्रियो हम बोलते हैं कि धीरे धीरे क्या होगा, डेवलप होगा। जैसे जैसे ये डेवलप होगा तो आप देखोगे कि योक, ये जो कंटेंट है एक, एक, हम बोलते हैं कि अंडे के अंदर का ये कंटेंट धीरे धीरे कम होता जाएगा। क्या कम क्यों होता जा रहा है? क्योंकि जब ये जो एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है ना, ये अपने डेवलपमेंट के टाइम पे इस पूरे के पूरे योक को कंज्यूम करता जा रहा है, क्योंकि भाई न्यूट्रिशन तो चाहिए है ना, मदर से तो मिल नहीं रहा है, तो अंडे के अंदर जो न्यूट्रिशन है कम से कम वो ही ले लिया जाए। तो जैसे जैसे हम बोलते हैं कि ग्रोथ होगी, डेवलपमेंट होगा एम्ब्रियोनिक, वैसे वैसे जो योक कंटेंट है वो कम होता जाएगा। और फाइनली देखो तीन हफ्ते बाद या इक्कीस दिन बाद हम बोलते हैं कि एक चिक डेवलप हो जाती है, कहाँ, इस एक छोटे से अंडे से। इतना क्लियर है? चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि after the chick is completely developed the egg shell breaks open automatically and the chick comes out of it. और जब हम बोलते हैं कि डेवलपमेंट हो जाती है पूरी, चिक हम बोलते हैं कि इतना you know develop हो जाता है कि वो बाहर आ सकता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में, तो एग शेल टूटता है और चिक बाहर आ जाता है। This is how a chick is born. कुछ इस तरीके से चिक यानी कि मुर्गी का uh, जो बच्चा है वो पैदा होता है या बनता है। During its development into chick the embryo gets all its food from the egg yolk. जैसे कि मैंने आपको बोला कि जो भी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है वो कहाँ से फुलफिल होगी, डेवलपिंग एम्ब्रियो की एग योक से ही होगी। The albumin present in the egg helps to protect the embryo from the damage. और जो एल्ब्यूमिन होता है एग के अंदर का, वो क्या करेगा, एम्ब्रियो को डैमेज से प्रोटेक्ट करेगा। नेक्स्ट क्या है, the embryo obtains oxygen by the diffusion of air through the egg shell and other membranes. तो ये जो एग शेल है या जो अदर प्रोटेक्टिव कवरिंग है, ये हम बोलते हैं कि डेफिनेटली डेवलपिंग एम्ब्रियो को क्या कर रही है, प्रोटेक्ट कर रही है, लेकिन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से उसको आइसोलेट नहीं करती है। क्यों? क्योंकि भाई डेवलपिंग एम्ब्रियो को क्या चाहिए है, गैशियस एक्सचेंज करना है। तो मदर की बॉडी में तो वो है नहीं कि प्लेसेंटा के थ्रू जो है ना मदर की बॉडी से वो ओ टू ले लेगा और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर फेंक देगा, ये तो हो नहीं रहा। तो क्या होगा कि वो जो एग शेल है ना, एग शेल और जो प्रोटेक्टिव कवरिंग है, उनमें हम बोलते हैं कि कुछ स्पेसेस होती हैं और उन स्पेसेस से जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से क्या करेगा, जो भी नेसेसरी गैशियस एक्सचेंज है वो परफॉर्म कर लेगा। तो एम्ब्रियो जो है ऑक्सीजन कहाँ से ऑब्टेन करता है, by the diffusion of air through the egg shell और and other membranes. The embryos of all the birds and reptiles etcetera develop in the same way like that of hen inside their shelled eggs. तो जितने भी हमारी चिड़िया हैं, जितने भी हमारे रेप्टाइल्स हैं, इनके जो एम्ब्रियो हैं वो कुछ इसी तरीके से अंडे के अंदर डेवलप होते हैं। जैसे कि मुर्गी के अंडे में डेवलपमेंट हो रही है, वैसे ही बाकी की बर्ड्स और रेप्टाइल्स में भी उनके अंडों में कुछ इसी तरह की एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होती है। In animals such as frogs, fishes, et cetera, which undergo external fertilization, development of the embryo takes place in the eggs outside the female body. और जो हमारे फिशेज हैं, जो फ्रॉग्स हैं, इनमें तो फर्टिलाइजेशन भी कैसा होता है, एक्सटर्नली होता है ना, और जो डेवलपमेंट होगा एम्ब्रियो का वो कहाँ होगा, अंडे के अंदर ही होगा। Next, in such animals the embryos continue to grow within the egg covering. After the embryos develop into complete young ones, the eggs hatch and the, uh, and the alive young one comes out. Some embryos like those of humans, cats, dogs, et cetera grow inside the mother's uterus till they have completely developed into baby animals. जब तक कि डेवलपमेंट पूरी नहीं हो जाती है तब तक वो जो बच्चा है यानी कि viviparous animals में वो मदर की बॉडी के अंदर ही रहेगा। Some embryos like that of birds, reptiles and insects et cetera grow inside the eggs which the mother has laid till they have uh, completely developed into baby animals. और कुछ एम्ब्रियोज में क्या मतलब कुछ एनिमल्स में क्या होता है, ओविपेरस एनिमल्स में कि जो मदर है वो अंडे दे देती है और जो भी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है वो कहाँ होगा, मदर की बॉडी के बाहर उन्हीं अंडों में होगा। इतना क्लियर है? तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। कुल मिलाकर के आज के सेशन में हमने विविपेरस और ओविपेरस एनिमल्स के बीच में कुछ डिफरेंसेस देखे हैं। डिफरेंस किसका है? बस एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट का ही है। विविपेरस एनिमल में जो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट है वो कहाँ होता है, मदर की बॉडी के अंदर होता है, और ओविपेरस एनिमल्स में कहाँ होता है, एग के अंदर होता है। इन एग्स को हम बोलते हैं कि जो मदर है वो अपनी बॉडी से बाहर निकाल देती है, तो एग के अंदर ही हम बोलते हैं, यानी कि फीमेल पेरेंट बॉडी के बाहर एग के अंदर एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होता है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, और नेक्स्ट सेशन में हम इस चैप्टर के कुछ और नए टॉपिक्स को करेंगे डिस्कस। तब तक आप क्या करेंगे, गूगल पे जाकर के आप टाइप करेंगे magnet brains dot com, उसको सर्च करेंगे। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने आ जाएगा क्या, आ, हमारे magnet brains की ऑफिशियल वेबसाइट। उसको जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आ जाएगा ये the Magnet Brains education platform. जब आप इस पेज को फर्दर और स्क्रॉल करोगे आपके सामने ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, जहाँ पे आपके पास क्लास ट्वेल्थ से लेकर के क्लास फर्स्ट तक के सभी कोर्सेज होंगे अवेलेबल। फॉर एग्जांपल आपको क्लास एट की साइंस देखनी है तो आप जाकर के इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने class 8 science खुल जाएगा। वीडियो ट्यूटोरियल बाय विभूति खरे। जितने भी चैप्टर्स अभी तक हमने करे हैं या जो हम कर रहे हैं, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स आपके सामने यहाँ पे आ जाएंगे, वो भी क्या एक प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड, कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो यूट्यूब पे जो आपको समस्या आती है कि मैम प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, मिल भी रही है तो सीक्वेंस जो है ना ऊपर नीचे है, समझ में नहीं आ रहा, तो एज सच यहाँ पे दिक्कत आपको कोई नहीं आएगी। So do visit our official website magnet brains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.